नींबू की बागवानी के अंतर्गत हम एक श्रृंखला प्रस्तुत करते रहे हैं, एक किसान ऐसा भी। जी हाँ, आज मैं कहानी सुना रहा हूँ नरेंद्र मुंडे जी की, जो महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। ये सर्विस भी करते हैं, आर्मी में हैं और वहाँ से हम लोगों का इन्होंने बताया कि अमेजिंग किसान चैनल देख देख कर अपने पौधों की देखभाल भी करते हैं। प्रस्तुत है आज की कहानी, एक किसान ऐसा भी है, नरेंद्र मुंडे जी, महाराष्ट्र। किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं डॉक्टर अनिल कुमार त्यागी और मेरे साथ है मेरे कैमरामैन जोन कुमार। किसान साथियों, मुझे बहुत से किसानों ने लिखा कि आजकल आप वीडियो नहीं बना रहे या बहुत कम बना रहे हैं। साथियों, मैं यहाँ पर थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन का काम करा रहा हूँ और गर्मी बहुत थी, बारिश देर से हुई है, तो थोड़ा सा मेरा ध्यान बाग पर ज़्यादा था। कुछ दिन पहले, तीन चार दिन पहले मैं ऊपर चढ़ रहा था, सीढ़ी फिसल गई, मैं गिर भी गया, मेरे पैर में चोट आई, मेरे हाथ में भी काफ़ी वो लगा, तो थोड़ा सा परेशान था। किसान भाई फ़ोन भी बहुत करते हैं, सबके उत्तर भी नहीं दे पाता, क्षमा चाहता हूँ। मेरी भी उम्र हो गई है, बासठ वर्ष का हूँ, मुझे भी थोड़ा आराम चाहिए, जितना काम है मैं करने की कोशिश करता हूँ। नरेंद्र मुंडे जी जो हैं, इन्होंने 26 जुलाई 2020 को अपनी पहली समस्या बताई। ये समस्या थी, इन्होंने 2018 में 670 पौधे 16 बाई 16 फीट पर लगाए थे और वैरायटी थी फूले सरबती। किसान साथियों, महाराष्ट्र में फूले सरबती बहुत अच्छी वैरायटी है। फूले सरबती और साई सरबती दोनों बहनें हैं, सिर्फ नींबू के जो आकार है उसमें थोड़ा फ़र्क है। साई सरबती थोड़ा अंडाकार होता है और फूले सरबती गोल होता है। छिलका, रस, मोटाई बराबर रहती है इनकी। लेकिन जो हमें राहौरी में वैज्ञानिकों ने बताया था कि फूले सरबती पर तीन साल बाद ही फल आने लगता है और इसका जो उत्पादन है वो साई सरबती से 10 से 20 परसेंट है अगर अच्छी देखभाल हो तो। किसान साथियों, इन्होंने मुझे 26 जुलाई को कुछ फ़ोटो भेजी, आप भी देखिए इन फोटो। इन्होंने कितना सुंदर बाग है, मैं देखकर हथ पर भर रह गया। मैंने कहा आप इसकी देखभाल कैसे करते हैं, तो इन्होंने मुझे बताया कि डॉक्टर साहब मैं तो आपकी वीडियो देखकर ही देखभाल करता हूं इनका। धन्यवाद।
इन्होंने बताया कि पाँच परसेंट पौधों में मेरी समझ में नहीं आ रहा कुछ रोग है। जब इन्होंने फ़ोटो भेजी तो मैंने पूरी जानकारी ली, आपने खाद जब लगाए थे क्या दिया था और जब आपने जो उसके बाद में क्या खाद दिया। इन्होंने मुझे बताया कि डेढ़ बाई डेढ़ का इन्होंने गड्ढा बनाया था, उसमें 10 किलो गोबर की खाद और 100 ग्राम यूरिया दिया था। तो इन्होंने ये भी देखा कि आठ महीने तक इनमें कोई भी ग्रोथ बहुत अधिक नहीं हुई। इसके बाद फिर इन्होंने उसमें 10 किलो गोबर का खाद और 200 ग्राम यूरिया और 200 ग्राम ही सिंगल सुपर फास्फेट डाला। अब इनके पौधे देखिए कितने अच्छे हो गए हैं। जो पाँच परसेंट पौधे हैं, जब इन्होंने भेजा तो आप ध्यान से देखिए, पौधों का रंग हरा है, उनमें थोड़ी सी कैंकर की समस्या थी और कैंकर के अलावा एक रोग होता है citrus greening, तो वो रोग था और हमने उनको इलाज बताया जो कि बहुत ही साधारण सा इलाज था। मेरी किसान भाइयों से ये विनती है कि आप अपने आप ये निर्णय न लें कि मेरे पौधों में भी citrus greening है और यही इलाज मत करें। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि कभी-कभी कितने साधारण इलाज से और कितनी अच्छी बीमारी का जो इनके पाँच परसेंट के पौधे थे, हमने उन्हें बताया कि सबसे पहला कार्य क्लोरोपाइरोफास 20 परसेंट ईसी वाली दो एम एल प्रति लीटर प्लस उसमें 19 19 19 एन पी के 5 ग्राम प्रति लीटर और चिलेटेड जिंक 2 ग्राम प्रति लीटर का स्प्रे करें। हमने उन पर स्प्रे कराया और फिर ये कहा कि इसके दो दिन बाद इसमें सीओसी कॉपर ऑक्सीक्लोराइड तीन ग्राम प्रति लीटर और स्ट्रेप्टोसाइक्लिन एक ग्राम प्रति दस लीटर की स्प्रे करें। स्प्रे इस प्रकार करें कि पौधा पूरी तरह भीग जाए, पौधा, टहनियाँ सब चीज़ भीग जाए और इसकी जड़ों में भी उसकी ड्रिंचिंग कर दें। और हमने कहा कि पंद्रह दिन बाद की फ़ोटो भेजें हमारे पास में। किसान साथियों, उन्होंने लगभग एक साल बाद मेरे को फ़ोटो भेजी कि डॉक्टर साहब मैं थोड़ा सा बिजी था, ये भूल गया और अब देखिए ये पौधे आपकी ही मेहरबानी के कारण ऐसे हो गए हैं, मैंने इसके अलावा इनमें कुछ नहीं किया है। उन्होंने मुझे एक पौधे का जो नींबू आए थे वो भी भेजा और देखिए नींबू से कितना रस है इसमें और फूले शरबती कितना अच्छा नींबू है। किसान साथियों, इस बार मैंने फूले शरबती अधिक मंगाया था, साई शरबती थोड़ा कम मिला था, तो मैंने बहुत से भाइयों से निवेदन किया जिनके जैसे 200 पौधे थे साई शरबती के, मैंने कहा आप 100 पौधे फूले शरबती के मेरे कहने से लगाइए और 100 पौधे साई शरबती के। सभी भाइयों ने मेरी बात मानी और वे पौधे ले गए।
किसान साथियों, इन्होंने मुझे दो पिक्स और भेजी है, वो मैं बताता हूँ। देखिए, ये पौधा है पीला पड़ रहा है। अधिकतर किसान भाइयों की समस्या होती है कि ये पौधा पीला पड़ रहा है। इसकी देखिए, ये नींबू का साइज भी रुक गया है बनना, और बहुत ध्यान से देखिए कि इसकी पत्तियों में जो इसकी अंत का सिरा होता है वहाँ पर पत्तियाँ निकलनी बंद हो जाती हैं। अब इसे ध्यान से देखिए, ये मेरा दूसरा पौधा देखिए जो इसकी बराबर में है कैसा है, और एक पौधा इधर भी देखिए ये कैसा है। बस। और अब इस पौधे को देखिए, इस पौधे को, इस पौधे में क्या रोग है। मैं बार बार कहता हूं कि नींबू के पौधे की जड़ों में पानी नहीं देना है, और बरसात के समय तो बिल्कुल भी ध्यान रखना है कि उसकी जड़ पर पानी नहीं जाए। थोड़ी मिट्टी भी चढ़ानी है, लेकिन उसके आसपास साफ सफाई रखनी है, और ये ध्यान रखना है कि वहाँ पर पानी न रुके। अगर आपके यहाँ पानी रुकने की समस्या है तो आप बेड पर लगाएं। अब आइए देखते हैं, अगर मैं इसकी जड़ें खोदूंगा तो इसकी जड़ों में मुझे जड़ गलन रोग मिलेगा और इसकी जड़ें जो हैं थोड़ी सी ख़राब हुई हुई होंगी यहाँ पर। इसका बड़ा सिंपल सा इलाज मैंने एक बार पहले भी बताया था खालिद भाई के साथ में, और मैंने पहले भी कुछ पौधे दिखाए थे और बिल्कुल ठीक किए हैं। मैं आज इस पौधे में वही कार्य करूंगा और मैं फिर दिखाऊंगा कि ये पौधा कितना अच्छा हो गया। आपको इसके लगभग आधा फीट चारों ओर थोड़ी खुदाई करनी है धीरे धीरे, ताकि जड़ें न कटें, और मिट्टी हटा देनी है। जो जड़ें दिखाई देंगी वहाँ पर लगभग प्रति पौधा, अगर आपका एक साल का पौधा है, 10 से 20 ग्राम कॉपर ऑक्सीक्लोराइड डाल दीजिए। देखिए जैसे इस पौधे में डला हुआ है, उसे डालकर वहाँ पर मिट्टी चढ़ा दीजिए और हल्का सा पानी का छिड़काव कर दीजिए, हल्का सा। वहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि नमी बनाकर रखनी है। किसान साथियों, आप देखेंगे कि जो ये नरेंद्र मुंडे जी हैं, फ़ोटो भेजी है कि देखिए सर, इसमें अब जड़ें निकलनी शुरू हो गई। जो जड़ें खराब हो गई वो नहीं होंगी और नई जड़ें शुरू हो जाएंगी। जब ये नई जड़ें शुरू होंगी, थोड़ी सी चलेंगी, तो हम इनमें पोषक तत्व देंगे और हमारा पौधा ठीक हो जाएगा। किसान साथियों, मुझे बहुत किसान जो किचन गार्डनिंग वाले हैं ये हैं फ़ोटो भेजते हैं और लगभग मेरे पास डेढ़ सौ से दो सौ फ़ोटो रोज आते हैं। मैं सबके जवाब नहीं दे सकता, मेरे पास इतना समय नहीं है। हाँ, जो भाई पूरी जानकारी देते हैं, पौधा कितने वर्ष का है, आपने लगाते समय क्या खाद डाली थी, क्या स्प्रे किया था, आपके कितने पौधे हैं और ये समस्या कब आई, क्या आपने इस समस्या के लिए कोई निवारण किया, अगर जानकारी होती है तो कुछ भाई सहमत होंगे कि मैं उनको जवाब भी दे देता हूँ। मेरे पास इतना समय नहीं है कि मैं उनसे 10 मिनट बैठकर उन्हें बार बार चैटिंग करूँ। कई किसान भाई मेरे को इतना परेशान कर देते हैं कि जो मैं पूछता हूँ, अगर मैंने चार बातें पूछी एक बार में तो एक का उत्तर देते हैं, फिर मैं तीन के लिए टाइम देता हूँ। इसके लिए मैं आप लोगों से क्षमा प्रार्थी हूँ। बहुत किसान ऐसे हैं जो केवल वीडियो से ही काम चला लेते हैं और वेबसाइट से अपना काम करते हैं, उनका 95% काम उससे चलता है, 5% मैं हेल्प कर देता हूं उनकी। कुछ किसान ऐसे हैं जो नहीं चाहते, वो कहते हैं हमारे पास समय नहीं है, जब समस्या होगी वो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप जो कि double nine one zero double three six one three eight पर मेरा व्हाट्सएप ग्रुप है, उससे जुड़े हुए हैं, वहाँ एक्सपर्ट हैं, उनकी सलाह लेते हैं, लेकिन उसकी फ़ीस है। अगर आपके पास समय नहीं है, अच्छी बागवानी करना चाहते हैं और जब समस्या आए तुरंत जवाब चाहते हैं, हमारे लगभग हमारा जो सेटिस्फेक्शन रेट है, यानी कि जो लोग खुशी है वो 98% के लगभग है। तो आप फीस दीजिए एक या दो साल, उसमें सीखिए, जब आपने इतना पैसा किया है तो थोड़ा सा और खर्च कीजिए। एक बात मैं और बताऊंगा, कल मेरे पास एक किसान भाई आए, आशीष सैनी, जो गंगोह के रहने वाले हैं, मेरे पास ही है। उन्होंने मुझे 300 पौधों का ऑर्डर दिया। जब वो मेरे पास आए, 100 पौधे साई सरबती, 100 फूले सरबती, 100 प्रमालिनी। जब वो मेरे पास आए तो बातों बातों में ये बात निकल गई कि मैंने कहा आपकी दूरी क्या है? उन्होंने बताया जी हमारे पहले पौधे जो हमने उखाड़ कर फेंके हैं, जो मोटे मोटे नींबू निकल गए थे, साढ़े साढ़े तेरह फीट बाई साढ़े तेरह फीट पर लगे हुए थे। मैंने कहा भाई आप परेशान हो जाओगे, इच्छा आपकी है, मेरे हिसाब से तो आपके यहाँ 130 से 35 पेड़ लगेंगे, आप 5-4 पौधे और ले जाओ, 140 ले जाओ। यानी कि उनके 160 पौधे कम हुए और मेरे यहाँ एक पौधे की कीमत 100 रुपये है, 16,000 रुपये का उनको फ़ायदा कराया। फिर मैंने निवेदन किया कि आप अगर अच्छी तरह इनकी देखभाल करना चाहते हैं तो आप हमारे ग्रुप के सदस्य अवश्य बने। किसान साथियों, मेरा उद्देश्य दिग्भ्रमित कर कर ज़्यादा पौधे लगवा कर ये कह कर के एक साल में इन पे आ जाएगा, 5 किलो नींबू आ जाएगा, लखपति बनाने का नहीं है। मेरा जो उद्देश्य है आपको सही जानकारी देना है और आपको शिक्षित करना। आशा है ये वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।